आप देख रहे हैं The Angle और मैं हूँ आपके साथ मुख्यमंत्री अशोग गहलोद को राजनीती में कोई चानक्य कहकर बुलाता है तो कोई जादुकर कहकर बुलाता है उन्हें राजनीती में 40 साल से जादा का अनुभव हो चुका है और वो एक कुशल रनीती कार भी है और यही वज़य है कि इन दिनों लोगसबा चुनाओ के प्रचार में गहलोद, भाजपा और प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को उनी के रचे खेल में घेरने की कोशिश कर रहे हैं मुख्यमंत्री अशोग घेलोद ने भाजपा के लिए तुरुप का पत्ता सब्से जाने वाले इंदुत्र के मुद्दे को ही उल्टा कर दिया है जहां एक और पहले भाजपा गाई के नाम पर वोट पर टोड़ती थी घेलोद ने अपनी कोश समवर्धन जैसी योजनाओं से उनको भी ठंडे बस्ते में डाल दिया है हाल में मुख्यमंत्री घेलोद ने भाजपा को खेटते हुए कहा कि भाजपा पहले गाई को पकड़े बैठी थी लेकिन फिर उसे भी छोड़ लिया उसके बाद भाजपा ने चुनाव जीतने के लिए राम मंदर का सहारा लिया लेकिन ये सब चीजें भाजपा को सिर्फ चुनावों के वक्त ही याद आती है आपको मैं आवान करा चाहूँगा कि आप इनके चासे में ने आए इस बार पहले राम मंदर की बात करते थी आप यह जो बुजड़क बेटेवन को रियाद होगा चाली साल पहले लोग जंतन के नाम की बार्टी थी ये बीजेपी गोव माता गोव माता की बात करते थी गोव हत्या बंद करो अगर न चलते थे और गोव माता को छोड़ दे रहने तीस साह तक तो राम मंदर को पकड़ लिया राम मंदर को खोल गए चुनावाता तो राम मंदर याद आता है जो नहां आता तो रामने लियाद आता है अब यह वाँ पर किस्मिन करना हुई सब लोग तारीफ कर देख शरूर अच्छा का हुए वाँ जाकर गे अटेक कर गे पर जुटा बंदान करने महिर है मोदी जी और इनकी पूरी ज्यमाद BGP की RSS की जानते हैं कि अपने प्रतिद्वन्दियों को उसी के हदियार से कैसे मान दी जाती है घेलोट ने विधान सावा चुनाव जीतते ही सबसे पहले ऐसे फैसले निये जिनसे मोदी और शाह के इंदुत्व के गाडे रंग को खलका किया जा सके अब देखने वाली बार ये होगी क्या वास्तर में घेलोट की इस उशल रणीती से भाजपा की जीत के सपने चूर चूर हो जाते हैं साब ले हाती ती हर्च नौती है रे साब ने खड़ी घूर के पड़ी आख दिखलाती है तो आख से उसकी आख बिला के भिड़ जाने का नाम है प्यारे दंगल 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 दंगल